महाराष्ट्र में NCP के साथ जो कुछ घटा है और जो घट रहा है, उसने राजनीतिक गलियारों और राजनीति के विशेषज्ञों के बीच एक नई बहस छेड़ दी है। बहस है बदलती राजनीति के बीच परिवारवादी दलों की प्रासंगिकता और उनके अस्तित्व की। साथ ही विपक्षी खेमे में डर यह भी है कि क्या वे नरेंद्र मोदी से लड़ पाएंगे। नमस्कार, मैं हूं जयेश और आप देख रहे हैं the pamphlet. NCP में फूट का श्रेय किसी ने शरद पवार के सिर बांधा तो किसी ने ajit pawar को कोसा, वहीं कुछ लोगों ने भाजपा को भी दोष दिया। लेकिन किसी ने यह सवाल नहीं पूछा कि आखिर इस टूट के पीछे का विचार क्या है, क्या मानसिकता है, क्या कारण है। NCP के बाद जेडीयू को लेकर भी यही कयास लगाए जा रहे हैं। वहीं आरजेडी को लेकर भी कहा जा रहा है कि वह भी इस टूट का शिकार होगी। यहाँ बात केवल एक या दो दलों की नहीं है, इसका एक बड़ा उदाहरण Shivsena रही है, उससे पहले Congress पार्टी, जिसके टूटने का अपना एक इतिहास रहा है। ये सब घटनाक्रम सोचने पर विवश कर देते हैं और इस बात की पुष्टि भी कर देते हैं कि ये परिवारवादी मानसिकता का ही परिणाम है, जिसे लंबे समय तक परिवारवादी पार्टियां अनदेखा, अनसुना और इसे दबाने का प्रयास करती रही हैं। अगर उदाहरण देखना हो तो ajit pawar की योग्यता को नज़रअंदाज कर NCP पर शरद पवार की पुत्री सुप्रिया सुले का थोपा जाना, Shivsena पर uddhav thackeray और उनके पुत्र का थोपा जाना, जबकि बाला साहेब ठाकरे के समय उनके उत्तराधिकारी के रूप में राज ठाकरे देखे जा रहे थे। इसी तरह Congress पार्टी पर गांधी परिवार का थोपा जाना, सपा पर अखिलेश यादव का थोपा जाना, डीएमके पर स्टालिन का थोपा जाना और झारखंड मुक्ति मोर्चा पर हेमंत सोरेन का थोपा जाना, नेशनल कॉन्फ्रेंस पर उमर अब्दुल्ला और पीडीपी पर महबूबा मुफ्ती का थोपा जाना। यही हाल बिहार में जेडीयू, आरजेडी और पश्चिम बंगाल में tmc का है। आम आदमी पार्टी ने तो संविधान में संशोधन कर हमेशा के लिए केजरीवाल को संयोजक बना रखा है। तेलुगु देशम पार्टी के संस्थापक और अपने ससुर एनटीआर को धोखा देकर चंद्रबाबू नायडू ने कैसे पार्टी पर एक छत्र कब्जा कर रखा है, ये हम सभी जानते हैं। अब अगर आप थोड़ा सा प्रयास और करेंगे तो जानेंगे कि ये लिस्ट छोटी नहीं है बल्कि बहुत लंबी है। हालांकि लोकतांत्रिक देश में राजनीति लगातार बदलती रहती है। हर पाँच साल बाद जनता परखती है कि उसके लिए कौन सी पार्टी बेहतर है, कौन सा नेता बेहतर है। बदलते भारत की बदलती राजनीति का ही नतीजा है कि जनता को बेहतर विकल्प मिला और जनता ने इस परिवारवादी नामक इस परिपाटी को तोड़ना शुरू कर दिया। इस परिपाटी के टूटने के पीछे कई कारण हो सकते हैं, जिनमें एक बड़ा कारण यह है कि साल 2014 के बाद से देश ने पहली बार ऐसी पार्टी की सरकार देखी है जिसके लिए उसका देश और उसके नागरिक सर्वप्रथम हैं। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली भाजपा सरकार ने पारदर्शिता का महत्व और उसका आभास करवाया है। पूर्व की सरकारों के शासनकाल में भारत का आम जनमानस यही मानता था कि अगर सरकार एक रुपया भेजेगी तो उसके पास पंद्रह पैसा पहुंचेगा। उसे यकीन नहीं दिलवाया गया कि उसके हक का वो पिछहत्तर पैसा भी उस तक पहुंचाया जा सकता है। अब यहाँ न केवल भ्रष्टाचार पर नकेल कसने की बात है, बल्कि चुनाव हो, चुनाव आयोग हो, गवर्नेंस हो या फिर किसी अन्य भी चीज को लेकर भारतीय जनमानस पारदर्शिता का आभास अब कर चुका है।
चूंकि पूर्व की सरकारों को इसकी आदत नहीं थी, इसलिए उन्हें इससे परेशानी भी हो रही है। अब सवाल यह है कि भारत की चुनावी राजनीति में जो बदलाव आ रहा है, उस बदलाव के लिए वो परिवारवादी दल बदलने के लिए तैयार हैं या फिर नहीं। इसके आसार बेहद कम नजर आते हैं, इसलिए क्योंकि जिन पार्टियों के भीतर लोकतंत्र ही नहीं है, जहां एक परिवार और एक व्यक्ति सर्वे सर्वा है, वो दल लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं को कैसे आत्मसात कर पाएगा। फिर एक सवाल ये है कि अगर ये परिवारवादी दल लोकतांत्रिक बदलावों के लिए तैयार नहीं होते हैं तो फिर इसका नुकसान क्या होगा। इसका सबसे बड़ा उदाहरण Congress पार्टी है। भारतीय राजनीति में परिवारवाद की नींव डालने वाली Congress पार्टी इस दलदल में धंसती गई। इसका परिणाम ये हुआ कि Congress पार्टी कई बार टूटी और जिसमें से कई नई पार्टियां अस्तित्व में आई। इनमें से कुछ पार्टियां काल के गाल में समाई तो कुछ का अस्तित्व अभी भी बरकरार है, लेकिन मानसिकता वही परिवारवादी। मसलन tmc, NCP, YSR Congress, Chhattisgarh Janata Congress. इसके अलावा Congress पार्टी के भीतर के धड़ों की बात करें तो जेबी कृपलानी, एनजी रंगा से लेकर जी ट्वेंटी थ्री के नेताओं तक एक लंबी फहरिस्त है। यहाँ हमने Congress पर जोर इसलिए दिया है क्योंकि परिवारवादी राजनीति की सबसे बड़ी और सबसे पुरानी मरीज Congress पार्टी है। मोतीलाल नेहरू से शुरू करें तो उन्होंने गांधी जी को सिफारिशी पत्र लिखकर कह दिया था कि सरदार पटेल भले ही योग्य हैं, लेकिन मेरे पुत्र जवाहरलाल नेहरू को Congress पार्टी का अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए। इंदिरा गांधी ने तो देश के लोकतंत्र का गला बाद में घोंटा था, पहले पार्टी के लोकतंत्र पर हमला किया। पार्टी के भीतर लोकतांत्रिक रूप से चुनाव होने बंद हो गए और इंदिरा गांधी खुद तय करती थी कि कौन किस पद पर बैठेगा। सोनिया गांधी 19 वर्ष तक अध्यक्ष पद पर रहीं। rahul gandhi और प्रियंका गांधी वाड्रा की पार्टी में हैसियत हम सभी जानते हैं। ये उदाहरण दोहराना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि यह इस बात की तस्दीक करता है कि आपने अपनी पार्टी के भीतर कभी भी लोकतंत्र पनपने ही नहीं दिया। इसलिए आज जो परिवारवादी राजनीति को नकारने का बदलाव आम जनमानस के भीतर देखने को मिल रहा है, उस बदलाव में ढलने के लिए आप तैयार ही नहीं हैं। दूसरे और स्पष्ट शब्दों में कहें तो लगातार बदलते लोकतंत्र का हिस्सा बनने की आपकी हैसियत ही नहीं रही है, क्योंकि यह आपके डीएनए से मेल ही नहीं करता है। ऐसे में उस पार्टी के नेता जिसने परिवारवादी प्राइवेट लिमिटेड इन दलों की नींव हिला दी हो, जिसने देश के आम जनमानस की नब्ज पकड़कर लाल किले से परिवारवादी दलों के विरुद्ध हुंकार भरी हो, उस पार्टी, उसके नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लड़ पाना आपके लिए संभव ही नहीं है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए the pamphlet.